तो दोस्तों आज है 16 अक्टूबर 2023। बाजार में आज शुरू में थोड़ा सा करेक्शन के बाद एकदम से फ्लैट मूवमेंट देखने को मिला और एट द एंड निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया 19,731 पॉइंट पे एकदम फ्लैट में, मतलब क्लोजिंग के समय एज सच कोई बहुत बड़ा करेक्शन यानी गिरावट या ना कोई बहुत बड़ा तेजी हमें देखने को मिला। अब बात यह कि कल क्या होगा, 17 तारीख बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जानेंगे इस वीडियो पे। साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट के बारे में भी चर्चा करेंगे, खास करके Israel WAR पे क्या चल रहा है, उसके साथ साथ ग्लोबल मार्केट का हालचाल जो कि बहुत पॉजिटिव अपडेट्स है, साथ ही साथ मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट, एफ I S D S का डेटा। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। शुरुआत करेंगे मार्केट एनालिस्ट द्वारा क्या स्टेटमेंट दिया, चलिए देख लेते हैं। तो इस टॉपिक को कवर किया एच डी एफ सी सिक्योरिटीज की तरफ एनालिस्ट ने। तो इनके अकॉर्डिंग देखिए निफ्टी 50 आज की डेट पे जहाँ पे क्लोजिंग दिया उसके अकॉर्डिंग जो रेंज है काफ़ी शॉर्ट हो चुका है। जैसे कि आज भी हमने देखा ना ऊपर की तरफ बहुत हाई लेवल पे पहुंच गया या नीचे की तरफ कोई बहुत बड़ा गिरावट हुआ, पूरा का पूरा दिन बहुत ही नैरो रेंज के आसपास ट्रेड किया। तो यहाँ पे देखिए कुछ इंपॉर्टेंट ऑप्शन के ऊपर यहाँ पे मेंशन किया, जैसे कि ऊपर की तरफ लगभग 19,800, लगभग 20,000 तक, और नीचे की तरफ बात करें लगभग 19,700 तक। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। इसके बीच में आज एक बहुत इंपॉर्टेंट डेटा आउट हुआ इंडिया का, होलसेल इन्फ्लेशन यानी डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन जिसे हम बोलते हैं, 6 महीने के एकदम पीक में पहुंच चुका है, minus zero point two six percent, जो कि अगस्त के महीने पे इससे थोड़ा सा कम हमें देखने को मिला। जैसे कि आप देख सकते हो minus zero point five two percent था अगस्त के महीने पे। और लास्ट ईयर की बात करें तो ऑब्वियसली लास्ट ईयर से तो बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर चुका है। लास्ट ईयर बहुत ही ज़्यादा था, ten point five five percent, मतलब बहुत, मतलब एकदम पॉजिटिव में था। तो वहाँ से दोस्तों एकदम नेगेटिव में हुआ, पर स्टिल मैं बोलूँगा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इस बार, अ, डब्ल्यू पी आई मतलब जो होलसेल इन्फ्लेशन है वो काफ़ी इंक्रीज़ हुआ, मतलब काफ़ी अच्छा रहा, और मंथ ऑन मंथ बेसिस पे थोड़ा बहुत हमें ड्रॉप देखने को मिला। अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे एक एनालिस्ट के अकॉर्डिंग जो अपना स्टेटमेंट दिया कि Nifty likely to trade in 19,500 to, अ, लगभग मतलब 19,550 पॉइंट से लगभग 20,000 जोन पे। अब देखिए मुझे नहीं लगता कि अभी नीचे की तरफ बहुत ज़्यादा कोई गिरावट होने का चांस है, क्योंकि इंडिया में फेस्टिव सीजन चल रहा है। फेस्टिव सीजन में ऑब्वियसली जो व्यापार है हर एक सेक्टर में दोस्तों बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। तो जिस वजह से आई थिंक अगर कोई छोटा मोटा पॉजिटिव अपडेट भी आ गया ना ग्लोबल जो भी, जो भी सारे यहाँ पे फैक्टर्स की वजह से गिरावट हो रहा था, तो कहीं ना कहीं मार्केट ऊपर की तरफ पुल बैक जरूर करेगा। तो इसके बीच में देखिए हम थोड़ा बात करेंगे Israel वर्ल्ड पे क्या चल रहा है। तो देखिए कल तक हमने देखा था कि Israel पूरा तैयारी के साथ गाजा में जो ग्राउंड यहाँ पे मतलब इन्वेट करने के लिए तैयार था, आज भी दोस्तों तैयार है। बट इसके बीच में देखिए यहाँ पे ये भी न्यूज़ निकल के आ रहा है कि ईरान की तरफ से देखिए Iran says Hamas ready to release hostage. Hostage मतलब कौन? जब हमने देखा था कि हमास की तरफ से Israel के ऊपर टेररिस्ट अटैक हुआ था, बहुत सारे जो लोकल लोग, चाहे उसमें बच्चा भी हो सकता है, महिला भी हो सकता है, उनको यहाँ पे अगवा मतलब लेके गया था, एक टाइप का बोल सकते किडनैप करके लेके गया था। तो वो जो होस्टेज था उनको रिलीज कर लेंगे तो दोस्तों हमास तैयार है, क्योंकि देखिए अगर Israel यहाँ पे अगर ग्राउंड से इन्वेट करना शुरू कर दिया तो दोस्तों यहाँ पे पूरा खात्मा कर देगा। जिस वजह से हमने देखा कि लास्ट डे, अ, Israel की तरफ से जो भी यहाँ पे गाजा के अंदर रहने वाले हैं उनको नॉर्थ गाजा को छोड़ के साउथ गाजा की तरफ मूव करने के लिए भी बोला, क्योंकि Israel दोस्तों कभी भी इस यहाँ पे अटैक कर सकता है। तो ये एक पॉजिटिव अपडेट निकल कर है। और उसके साथ साथ यूएस की तरफ से भी हमने देखा कि बाइडेन साहब यहाँ पे मतलब जिनके आ, मतलब दोनों ही तरफ बोलते हैं, एक बार Israel की तरफ भी बोलता है, Israel के विपक्ष में भी बोलता है। आप देख सकते हो बाइडेन यहाँ पे इन्होंने ये वार्निंग दिया Israel को कि big mistake for Israel as for is set the Gaza's ground offensive, मतलब अगर गाजा को मतलब ग्राउंड से अगर यहाँ पे एसेसिनेट किया तो एक बहुत बड़ा मिस्टेक रहेगा। अब देखिए यहाँ पे Israel की तरफ से भी क्लियर कट हमें ऑफिशियली अपडेट मिल गया फॉरेन मिनिस्टर्स की तरफ से कि Israel गाजा को एक्वायर नहीं करना चाहता है। मतलब यहाँ पे दोस्तों आ, मतलब आप बोल सकते हैं एक टाइप का मतलब ले लेना नहीं चाहते, सीधी सी बात है। वहाँ पे जो भी टेररिस्ट है Israel की जो लोग है, ठीक है, Israel के लोग को यहाँ पे किडनैप करके लेके गया, उनको दोस्तों छुड़वा के लेके आना चाहता है, जिस वजह से जो ग्राउंड इन्वेट करने की कोशिश कर रहा है। तो इसमें अगर हमास ने अगर खुद ही आगे आके रिलीज़ कर दिया वो सारे लोग के होस्टेज को, तो I think यहाँ पे जो अभी जंग चल रहा है वो कहीं ना कहीं एक स्थगित हो जाएगा। और जिस बेस पे देखिए अभी ग्लोबल मार्केट भी काफ़ी पॉजिटिव हो चुका है, खास करके यूएस देखिए डाउ जोन्स शुरू ही हुआ एकदम से देखिए गैप अप, उसके बाद लगातार ऊपर की तरफ तेज़ी देखने को मिला, बीच में ऑलमोस्ट एक परसेंट को और पहुंच गया था। अभी अगर हम बात करें यूएस मार्केट में समय हुआ है बारह बज के सत्तावन मिनट, लगभग zero point eight eight percent ऊपर चल रहा है। और इसके पीछे एक बहुत बड़ी वजह दोस्तों आज क्रूड ऑयल है, जिस वजह से कल रात की साढ़े दस की वीडियो में मैं आपको एकदम क्लियर कट मैसेज दिया था कि आज सुबह सुबह बाजार ओपन होने से पहले क्रूड ऑयल की प्राइस चेक जरूर करना। तो आज सुबह से तो दोस्तों एकदम यहाँ पे ही था, मतलब थोड़ा थोड़ा कमजोरी था, बट अभी की बात करें ब्रेंट क्रूड जो कि इंडिया इंपोर्ट करता है, ठीक है, ईरान से, रशिया से ब्रेंट क्रूड, उसके अंदर लगभग एक परसेंट की गिरावट देखने को मिला। ये बहुत बड़ी बात है। और जिस वजह से हमने देखा खास करके जो ग्लोबल मार्केट के अंदर एकदम से रिकवरी देखने को मिला, खास करके बात करें डाउ जोन्स भी रिकवर कर चुका है, नैस्डैक की बात करें ऑलमोस्ट एक परसेंट ऊपर चल रहा है। At the same time Wipro limited ADR की बात करें यहाँ पे भी रिकवरी चल रहा है लगभग zero point nine three percent ऊपर जा, जाके। और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट दोस्तों Infosys, Infosys भाई साहब यहाँ पे एकदम छक्के पे छक्का मारा है, आप देख ही सकते हो। लगभग अभी जो समय हुआ है उसके अकॉर्डिंग 17.20 यूएसडी पर के अकॉर्डिंग यहाँ पे चल रहा है 1.80% तेज़ी के साथ। अब देखिए इसी लेवल के आसपास अगर क्लोजिंग दे दिया ना कल Infosys के अंदर एक बढ़िया ब्रेकआउट हो सकता है, जो कि क्वार्टर टू रिजल्ट के बाद हमने देखा गिरावट हुआ था। I think वो सारे जो गिरावट रिकवर हो सकता है। और क्योंकि देखिए इस बार कंपनी का एक्चुअल में रिजल्ट खराब नहीं था, ठीक है, कंपनी का जो हमने देखा रेवेन्यू ग्रोथ का जो फोरकास्ट उसमें एक्चुअली थोड़ा बहुत श्रिंक कर दिया या बोल सकते तो कम कर दिया था, जिस वजह से एक्चुअली गिरावट हुआ था। अब नेक्स्ट डे एकदम से रिकवरी भी देखने को मिल गया था, तो जिस वजह से कोई बहुत बड़ा इश्यूज नहीं था, जिस वजह से अगर ग्लोबल मार्केट में एक बार रिकवरी हो गया दोस्तों Infosys की जो एडीआर वर्जन है यहाँ पे भी देखिए रिकवरी अभी चल रहा है, तो कल I think Infosys की शेयर में भी रिकवरी हो सकता है। बाकी बात करें देखिए इंडिया का लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक, आज कंपनी का मतलब बैंक्स का रिजल्ट आउट हुआ, रिजल्ट काफ़ी अच्छा था और जिस वजह से हमने देखा एकदम से शुरू में गैप अप ओपनिंग, और अभी की बात करें एट द सेम टाइम 1.88% ऊपर चल रहा है। तो अब देखिए मजे की बात, ध्यान से सुनना मेरी बात को, एचडीएफसी बैंक अगर लगभग एडीआर वर्जन के अंदर 2% ऊपर जाके क्लोजिंग दे दिया ना, दोस्तों कल तो H D F C bank पक्का एक से डेढ़ परसेंट ऊपर जाएगा ही जाएगा। अब H D F C bank जब ऊपर जाएगा वो अकेले थोड़ी जाएगा, वो तो निफ्टी को साथ में लेकर जाएगा। मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इसके अंदर वेटेज अगर आप देखोगे नॉर्मली जो वेटेज की रिपोर्ट के ऊपर लगभग चौदह से पंद्रह, एग्जैक्ट मुझे परसेंटेज याद नहीं आ रहा है, बट 14 से लेकर 15 परसेंट के आसपास है अकेले H D F C bank की वेटेज। तो आप समझ सकते हो मेरे कहने की बात कि अगर कल H D F C bank डेढ़ दो परसेंट ऊपर भाग गया ना, निफ्टी फिफ्टी को आराम से साथ में लेके जाएगा, ठीक है, अकेले नहीं जाएगा। उसके साथ साथ देखिए आई सी आई सी बैंक भी साथ में है, उसका भी जो एडीआर वर्जन है अभी देखिए लगभग 0.88% ऊपर पहुंच चुका है एट द सेम टाइम। साथ ही साथ बात करें गिफ्ट निफ्टी, वो भी आप देख सकते हो लगभग 19,830 पॉइंट पे ट्रेड करा है, यानी आज निफ्टी फिफ्टी जहाँ पे क्लोजिंग है उससे लगभग 100 पॉइंट ऊपर है, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों एफ I S D S का डेटा, शुरुआत करेंगे, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर इनकरेज करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। आज भी थोड़ा सा हमें एफ I S द्वारा सेलिंग देखने को मिला, जो कि पहले से एक्सपेक्टेड भी था, लगभग पाँच सौ तिरानवे करोड़ के आसपास, कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं, फिर भी थोड़ा बहुत यहाँ पे सेलिंग देखने को मिला। तो इसको काउंटर करते हुए लगभग दुगने अमाउंट का आज डीएस ने परचेज भी किया, एक हज़ार एक सौ चौरासी करोड़ के आसपास शेयर। ये दोस्तों हो गया आपका एफ I S D S का डेटा। अच्छा, इसके बीच में और एक अच्छी अपडेट देना मैं भूल गया था। Israel की जो इंडेक्स है, जैसे कि इंडिया का टॉप इंडेक्स क्या है, निफ्टी फिफ्टी, सेंसेक्स थर्टी, तो Israel की जो टॉप इंडेक्स है टी ए थर्टी फाइव, उसमें आज काफ़ी पॉजिटिवली क्लोजिंग देखने को मिला, लगभग 2.46% के आसपास। तो ये भी एक बहुत अच्छी अपडेट है कि जहां पे जंग हो रहा है उस देश का ही टॉप इंडेक्स लगभग ढाई परसेंट रिकवर कर चुका है। तो कहीं ना कहीं देखिए जो ये मतलब एक खतरा था, एक टाइप का बोल सकते हो कि ऑलमोस्ट यहाँ पे आधा परसेंट मतलब आधा परसेंट फिफ्टी परसेंट खत्म हो चुका है, बाकी फिफ्टी परसेंट कुछ भी हो सकता है क्योंकि बहुत ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल भी है। अब चलिए मैं आपको सीधा मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट के ऊपर सामने मैंने ओपन कर लिया निफ्टी फिफ्टी की लास्ट तीन महीने की कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न। अब देखिए ज़्यादा घुमा फिरा के बातें ना करके सीधा पॉइंट पे चलेंगे, क्या सपोर्ट है क्या रेजिस्टेंस है। सबसे पहली बात, आज जहाँ पे क्लोजिंग थी आपने देखा बहुत ही नैरो रेंज के अंदर, जैसे कि आप देख सकते हो शुरुआत में थोड़ा बहुत नीचे की तरफ था, बीच में एकदम से रिकवरी हुआ और क्लोजिंग दिया एकदम फ्लैट में। तो कहीं ना कहीं देखिए बहुत नैरो रेंज पे आ चुका है और ये काफ़ी पॉजिटिव पार्ट भी है, क्योंकि अगर आप देखोगे लास्ट अक्टूबर की जो यहाँ पे पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग देखिए जो हायर लो टच कर रहा है, मतलब नीचे की तरफ जो लो है वो धीरे धीरे ऊपर शिफ्ट हो रहा है। साथ ही साथ और एक पार्ट आप देखोगे हायर हाई भी टच कर रहा है पूरा अक्टूबर के महीने पे, ये देखिए धीरे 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 करके ऊपर की तरफ हो रहा है। तो ये चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग इमीडिएट अगर हम बात करें कोई बहुत बड़ा ड्रॉप होने का चांस काफ़ी कम है, फिर भी अगर ड्रॉप हो गया तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल आज जहां पे हमने देखने को मिला था 19,710 पॉइंट पे, क्योंकि आज सुबह सुबह हमने देखा था लगभग इसी लेवल के आसपास था, अच्छे से सपोर्ट मिला, उसके बाद ही रिकवरी हुआ। और इसके नीचे अगर पहुंच गया तो इसका जो रेड कलर का लाइन यानी आप देख सकते हो उन्नीस हज़ार छः सौ ग्यारह, यहाँ पे एक अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। ये दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल हमें समझ आ गया। अब बात ही कि रेजिस्टेंस क्या हो सकता है। रेजिस्टेंस दोस्तों आज की डेट पे क्लोजिंग के अकॉर्डिंग दो रेजिस्टेंस है। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे आज भी हमने देखा उन्नीस हज़ार सात सौ पचास पचपन के अराउंड काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस मिला, जिस वजह से थोड़ा नीचे आके क्लोजिंग दिया। ये तो शॉर्ट टर्म यानी बोल सकते हो इमीडिएट रेजिस्टेंस है। इसके ऊपर की बात करें आज से लगभग दो तीन दिन पहले लास्ट ट्रेडिंग वीक पे भी पहुंच गया था सत्रह हज़ार आठ सौ दस पॉइंट के आसपास, तो यहाँ पे दूसरा रेजिस्टेंस है।
एट द सेम टाइम मैं बोलूँगा कल बैंक निफ्टी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि बैंक निफ्टी में अगर H D F C bank चल गया दोस्तों बैंक निफ्टी को कोई रोक नहीं सकता, और बैंक निफ्टी एक बार मूव कर गया ऊपर की तरफ तो ऑब्वियसली साथ में निफ्टी फिफ्टी को भी लेके जाएगा। तो ऐसे में आई थिंक कि बैंक निफ्टी कल एक अच्छा मूव दे सकता है, जो कि इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल आज भी हमें देखने को मिला था चौवालीस हज़ार छः सौ के आसपास। यहाँ पे देखिए लास्ट ट्रेडिंग वीक में भी यहाँ पे एक दो बार रेजिस्टेंस मिला था, इस लेवल को आराम से ब्रेक कर सकता है। बट सब कुछ यहाँ पे डिपेंड करेगा दोस्तों कल H D F C bank के ऊपर। मैं बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि इसका वेटेज सबसे ज़्यादा है, मतलब इतना ज़्यादा अंदाज़ा भी लग, लगा नहीं सकते, रिलायंस से भी ज़्यादा वेटेज है यहाँ पे H D F C bank के अंदर। तो जिस वजह से सुबह सुबह ओपन होने के बाद, मतलब मार्केट ओपन होने के साथ साथ H D F C bank की शेयर के ऊपर नजर रखना, और अगर आपका कोई डाउट्स है आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। फिलहाल इस वीडियो को यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।